किसान भाइयों, आपने अपने फसल के अंदर अक्सर वो काले रंग का फंगस देखा होगा। वो काले रंग का फंगस इतना खतरनाक होता है, अगर वो टहनी में घुस जाए तो पूरा का पूरा पौधा बैठा देता है। और इस फंगस से निपटने के लिए आपको बहुत सारी मशक्कत करनी पड़ती है। इस फंगस को निपटने के लिए जैसे आदमी को कैंसर होता है तो भाई उसका हाथ या फिर पैर काट दिया जाता है जिस जगह पे कैंसर हुआ है, तो उसी तरीके से आपके उस फसल के अंदर भी ट्रीटमेंट करना पड़ता है जिस फसल के अंदर आपका वो काले रंग का फंगस आपके स्टेम के अंदर घुसा हुआ होता है। उस पार्ट को अगर निकाल दिया जाए तो नया शूट अच्छा आता है, वो आपका प्रोडक्शन बन जाता है। लेकिन क्या हो अगर आपको उस फंगस का नाम पता चले, साथ ही साथ उसका ट्रीटमेंट भी पता चले और भाई उसका इन्फेक्शन ही ना हो ऐसा स्प्रे भी पता चले, तो ये सब बातें, और हाँ ये स्प्रे कब देना है, कैसे देना है, ये भी पता चले तो भाई ये फंगस आएगा ही नहीं। तो भाई कुछ मशक्कत करने की भी कोशिश नहीं। और सबसे बड़ी बात क्या है, अगर आपके फसल में ये फंगस आ रहा है, मतलब आप अकेले दुश्मन नहीं हो निसर्ग के, सभी किसानों के खेत में आता है और ऐसे में डैमेज होकर आपको पता है कि प्रोडक्शन कम होता है और रेट बढ़ जाते हैं। तो ऐसे सिचुएशन में बड़ी चालाकी से आपको ऐसे कॅाम्बीनेशन का इस्तेमाल करना है जिससे आपके फसल के अंदर ये ब्लैक वाला फंगस ना आए। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की एक धमाकेदार लाइक से। तो आप इस फंगस का नाम क्या है सबसे पहले जानते हैं। इस फंगस का नाम क्या है? इस फंगस का नाम आप जानते हो, ये है आपका लेट ब्लाइट, जो कि एक फंगल इंफेक्शन होता है आपके फसल के अंदर। अभी आप कहोगे सर जी आपने लेट ब्लाइट के ऊपर इतने वीडियो बना दिए कि अभी इसके बारे में तो हमें सब पता चल गया है। जी नहीं, ऐसा अगर आपको लग रहा होगा तो ये बड़ी आपकी गलतफहमी है। अभी हम गोता, अभी हमारा गोता लगाना बारीक है, वो ऊपर का बेसिक था। अभी एक फर्स्ट स्टेप हम अंदर की तरफ जा रहे हैं। तो ये जो लेट ब्लाइट है, ये लेट ब्लाइट कब आता है, क्यों आता है, इसकी वीडियो तो आपने देख ली। लेकिन क्या हो बारिश से अगर हम पहले वाला एक हाथ कॅाम्बीनेशन ऐसा डाले कि जिससे ये लेट ब्लाइट आपके फसल में आए ही ना, तो उसके लिए कौन सा वाला कॅाम्बीनेशन है इसके बारे में अभी हम जान लेते हैं। तो उसके लिए अभी हमारा कॅाम्बीनेशन है, उसके अंदर हम इस्तेमाल करने वाले हैं जैम्प्रो। अभी देखो सिर्फ कॅाम्बीनेशन पता हो कि आपको कुछ फायदा नहीं है, क्योंकि कॅाम्बीनेशन कब डालना है, क्यों डालना है और वो कार्य कैसे करेगा, ये भी बातें बहुत जरूरी है। इसलिए वीडियो अंत तक ध्यान से जरूर देखना। इसके साथ हम लेने वाले एक तेरह चालीस तेरह, और इसी के साथ साथ अगर आपके एरिया में अवेलेबल है सिलिकॉन पाउडर ले सकते हो, नहीं तो आप एक पदान का भी इस्तेमाल इसके साथ कर सकते हो एक कीटनाशक के तौर पर।
जैम्प्रो तेरह चालीस तेरह और पदान प्लस अगर आपके एरिया में मिलता होगा सिलिकॉन पाउडर तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हो। ऑक्साइड फॉर्म में जो सिलिकॉन आता है लिक्विड फॉर्मुलेशन वाला, वो रिएक्शन करता है, इसलिए उसको इसके साथ मत लीजिएगा। अगर सिलिकॉन पाउडर फॉर्मुलेशन में मिलता है तो ही उसका इस्तेमाल कीजिएगा पचास प्रतिशत वाला, वरना उसका इस्तेमाल करोगे जो लिक्विड वाला है उसका, तो वो आपके लिए बेनिफिशियल नहीं रहेगा, कॉम्बिनेशन फट जाएगा। तो मिलता है तो ठीक है, नहीं मिलता है तो भाई कैंसिल कर दो, कोई टेंशन नहीं। अभी कुछ लोग कहेंगे सर जी ये सिलिकॉन का क्या मतलब है, पदान का क्या मतलब है, तेरह चालीस तेरह का मतलब क्या है, जैम्प्रो का क्या मतलब है। तो भाई नीचे से शुरुआत करते हैं हम। सिलिकॉन पाउडर का मतलब इसलिए है कि जो भी आपके बारिश के सीजन में पत्तियां होती है, उन पत्तियों के अंदर जो नाजुकपन आता है, उस नाजुकपन को रोकने के लिए, मतलब देखो बारिश गिरता है मतलब नाइट्रोजन गिरता है, और जितना ज्यादा नाइट्रोजन उतना पत्ती पतली बन जाती। तो इस पत्ती पतली अपनी पतली पत्ती को रफ बनाने के लिए आपको सिलिकॉन पाउडर का इस्तेमाल करना है, मजबूत बनाने के लिए सिलिकॉन पाउडर का इस्तेमाल करना है। साथ ही साथ भाई ये कॉम्बिनेशन डाल ही रहे हैं तो भाई कुछ ना कुछ ऐसा डाला जाए जिससे हमारा थोड़ा बहुत कीटनाशक का काम भी हो जाए, एक तीर में कई निशाने बैठ जाए। इसीलिए हमने इसमें पदान यानी कि कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड का इस्तेमाल किया है। कार्टाप हाइड्रोक्लोराइड आप किसी भी कंपनी का ले, हमारा किसी कंपनी के साथ कोई नाता नहीं है। तेरह चालीस तेरह का भी वैसा ही है। अभी तेरह चालीस तेरह की जगह आप इसमें मैनेज कर सकते हो बारह इकसठ या फिर बावन चौंतीस। मेरे हिसाब से जहाँ पे ग्रोथ बिल्कुल भी नहीं, बारिश गिरने के बाद भी ग्रोथ नहीं होगा, वहां पे आप बारह इकसठ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यदि आपके फसल में पहले से ही ज्यादा ग्रोथ है और ऊपर से बारिश गिर रहा है तो यहाँ पे आप बावन चौंतीस का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और सबसे प्रमुख जैम्प्रो, जैम्प्रो के अंदर आपका डायमेथोमॉर्फ आता है, जो कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंटेंट है आपके प्रिवेंटिव के तौर पर। प्रिवेंटिव के तौर पर अगर आप जैम्प्रो का इस्तेमाल करोगे आपको बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलेंगे, और ये शानदार रिजल्ट आपको आपके फसल को कितने दिनों तक बचाएंगे ये भी सुन लेंगे। पहले इसका डोज जान लेते हैं। तो अभी आपका जैम्प्रो का डोज है 200 सौ एम एल दो सौ लीटर पानी के लिए। कंपनी वाले 400 बताते हैं, लेकिन प्रिवेंटिव में 200 एम एल के हिसाब से भी आप इस्तेमाल करोगे आपको रिजल्ट मिलेगा। तेरह चालीस तेरह पाँच सौ ग्राम 200 लीटर पानी के लिए, पदान 200 ग्राम 200 लीटर पानी के लिए, सिलिकॉन पाउडर 500 ग्राम 200 लीटर पानी के लिए। और हाँ, अभी यहाँ पे कुछ चुलबुल होती कुछ किसानों को, सर जी मेरे को टॉनिक डालना है इसमें। अरे भाई बारिश से पहले डाल रहे, बारिश को सोच समझ कर डाल रहे, पत्तियों को रब बनाने की कोशिश कर रहे हो और तुम टॉनिक का बात कर रहे हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। पत्ती को और भी ज्यादा नाजुक नहीं करना है। तो जैम्प्रो तेरह चालीस तेरह पदान सिलिकॉन पाउडर अभी कुछ किसानों के बहुत सारे कॉल आ रहे हैं, सर जी दो तीन दिन बाद बहुत बारिश बताई गई है, दस दिनों तक बारिश बताई गई है, कोई ऐसा फॉर्मुलेशन बताए जो लंबे समय के लिए हमारी फसल को सुरक्षित रखे। तो ये जो कॉम्बिनेशन यदि आप डालते हो तो लेट ब्लाइट से जो काले रंग का फंगस आता है उससे बचाव करने के लिए आपको दस दिनों का सुरक्षा कवच प्रदान करता है। मतलब अगर इससे पहले ब्लैक फंगस का अगर आपके फसल के अंदर इंफेक्शन ना हो और इसका आपने स्प्रेइंग किया और बाद में दस दिनों तक कितना भी बारिश आया तो ये इंफेक्शन होने नहीं देता है। लेकिन साथ ही साथ इसके भरोसे भी आपको नहीं रखना है। मतलब क्या है, इसका कार्य तो भाई उचित है, ये तो कार्य करता ही करता है, ये फसल में चारों बाजू में फैल जाता है। लेकिन क्या हो, कुछ बाजू में कुछ एरिया में आपका कवरेज नहीं होता है और इसका स्प्रेइंग करते वक्त अगर इसका कवरेज नहीं हुआ तो कुछ पत्तियां इससे छूट जाती है। तो इसलिए आपको बीच बीच में क्या करना है कि हल्का वाला स्प्रे जो उस इसने कवर नहीं किया वो आपका हल्का वाला स्प्रे कवर करे। इसलिए आप कुमान बावन चौंतीस के एक साधारण स्प्रे ले सकते हो। ये स्ट्रेटजी अगर फॉलो करोगे तो आप इन दो कॉम्बिनेशन के कारण आपके बारिश से पहले वाला अगर आपने ये कॉम्बिनेशन वाला स्ट्रेटजी आपने कंप्लीट कर लिया तो ब्लैक फंगस आपके फसल में नहीं दिखाई देगा। ये मेरा चैलेंज है और दस दिनों तक आपको बहुत बढ़िया तरीके से प्रोटेक्शन मिल जाएगा। अभी कुछ कहेंगे सर जी बिना प्रूफ के तो हम आपका नहीं सुनने वाले, आप ही नहीं आदत लगाए, तो आज की एक खास बात भी मान लो। तो उदाहरण के तौर पर अभी समझ लो, उदाहरण दे रहा हूँ बॉस, कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, और लेट ब्लाइट का उदाहरण है तो भाई साधारण तो उदाहरण होने तो नहीं वाला है। तो उदाहरण के तौर पर अभी आज की तारीख कितना है, तीन तारीख है, ठीक है। तो तीन सितंबर को रात को बारिश हुआ, समझ जाओ, तीन सितंबर को रात को बारिश हुआ बारह बजे, मतलब ढाई बजे के अंदर अगर बारिश होता है, ढाई मतलब दो तीस, तो इसके अंदर अगर रात के दो तीस के अंदर तीन बजे के अंदर अगर बारिश होता है तो भाई वहां पे होता है आपके लेट ब्लाइट का इंफेक्शन और सेकेंडरी सेकंड स्टेज में भी वो पहुंच जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर आपने दूसरे दिन अगर इक्वेशन प्रो वगैरह, अभी दूसरे दिन ये जैम्प्रो वगैरह काम नहीं करेगा, ये भी बात रखना कि ये इंफेक्शन होने से पहले बढ़िया कार्य करता है। इंफेक्शन होने के बाद जैम्प्रो भी डालोगे तो कुछ नहीं होने वाला, आपको फिर अलग प्रकार की दवाइयाँ डालनी पड़ेगी। उसके लिए दो हज़ार लाइक का टारगेट, आप मुझे कमेंट करो, ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। मैं आपको बारिश के बाद इंफेक्शन होने के बाद वाला कौन सा कॉम्बिनेशन डालना है, कैसे बनाना है, क्या ऐसे करना है, सब सिखा दूंगा, टेंशन नहीं। लेकिन मेहनत तो करना पड़ेगा, और हाँ पैसों की मेहनत नहीं, सिर्फ शेयर करना है और लाइक करना है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, तीन सितंबर को अगर बारिश हुआ रात को तो आपको इसमें सिर्फ सात मिला देना है, मतलब दस तारीख को आपको इसका तीसरा इंफेक्शन दिखेगा, थर्ड इंफेक्शन आंखों से दिखाई देता है, काले रंग का फंगस। आपको वो बारीक बारीक इंफेक्शन होता है। अगर आपकी नजर भी कमजोर है तो 12 सितंबर को आप हर एक किसान के खेत में जाके देखना, हर कोई ये स्ट्रैटेजी फॉलो नहीं करता है, उसके खेत में आपको काले रंग के फंगस दिखाई देंगे, जो काले काले धब्बे आपको दिखाई देंगे, तो आप समझ जाना कि जो फॉर्मूला सर जी ने बताया है ये बिल्कुल सही है। एक बार तो लकीली हो जाए, समझ जाओ कि एक बार तो लकीली हो जाए, आप इसको 2-3 बार ट्राई करके देख सकते हो। एक बार आपने ये भी फॉर्मूला को ट्राई कर करके देख लिया तो भाई साहब आपकी इतना प्रैक्टिस हो जाएगा कि आपको ये जैम्प्रो कब डालना है और कब नहीं डालना है ये भी पता चल जाएगा। तो आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकॉन भी दबाइएगा और मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।